हेलो फ्रेंट्स मैं हुशनमय प्रकाश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरकारी चॉपनियूज इस वीडियो में 24 सितंबर 2008 के सभी करेंट उफेर्स हैं दोस्तों ये आजकल थोड़े लेड से वीडियो जा रहा है और कोशिश होगी कि ये जल्दी वीडियो चला जाए अपसे कोशन होगा मालदीव का नया राष्टपती किसे चुना गया है ये बहुत इंपोरेंट कोशन है क्योंकि जो पिछले राष्टपती थे जो अभी तक बने हुए वो चाइना के साथ उनका सांटकाट है और उनहीं की वज़ से भारत से मालदीव की दूरी बहुत बढ़ गई और दुश्मनी की तरह हो गई हालात तो नया जो राष्टपती चुनेंगे हैं उनका नाम है इब्राहिम मुहमद सोहिल वो मालदीविन डिमोकरिटिक पार्टी यानी MDP के उमिद्वार थे और दूसी तरफ जो अब्दूला यामीन गयूंग थे उनको हार का मुह देखना पड़ा है चीन समर्थित थे वो ये जो नया राष्टपती होंगे इब्राहिम मुहमद सोहिल वो माना जाता है कि वो भारत से उनकी अच्छे समन्द रहेंगे और अब तक उनकी जो बाचीत रही है वो भारत से समर्थित रही है तो उन्होंने कहा है यामीन से कहा है कि शांतिपूर्ण सत्ता का हस्तनांतर कर दिये जाए अगला कुशन है किस देश की एजनसी जाक्सा ने पहली बार किसी छुद्रगार यानि इस्टरोड की सत्ता पर दो रोवर उतार कर नया किर्थिमान रच दिया तो इंसल हो गए इसका जापान जो जाक्सा है अंतरिक्ष एजनसी वो जापान की है तो क्या हुआ है तो रोवर 1A और रोवर 1B को मिला कर एक रोवर है मिला जुला मिनारवा 2-1 यह आपको याद रखना है उसने बीते शुक्रवार को अंतरिक्ष एजनसे अलग होकर रायोगू की सत्ता पर उतरा है तो यह इस्टरोड का नाम है रायोगू और यह मिनारवा 2-1 जो है वो किसी छुदरगार की सत्ता पर उतरने वाला दुनिया का पहला रोवर है तो यह भी कोशन हो सकता है इस्टोराइट की सतह पर तस्वीरें उतारने का भी रिकॉर्ड इसी के नाम हो गया है इससे पहले कभी भी इस्टोराइट की सतह की तस्वीरें नहीं लिजा सकी थी दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक करें लाइक करने से मेरा उत्साह बढ़ता है अगला कोशन है दोहा में एशियाई टीम स्कूनर चेंपिन्शिप में भारत ने कौन सा पदक चीता तो एंसर होगा सिल्वर देखिए फाइनल में भारत को पाकिस्तान से हार मिली थी और दोहा जो है वो कतर की राजधानी है और फीफ जित होगा देखिए इंडिया में नहीं होगा एंसर है दुबाई देखिए महराष्ट और मद्ध पुर्व देशों के वीच व्यापारिक समन्द है उसको और ज्यादा बहतर करने के लिए यह आयोजन होगा और दुबाई में ICC का मुख्याले भी है ठीक है अगला कोशन है स्मार्ट E Public Distribution System यानि E PDS को लागू करने वाला उत्तर पुर्व का पहला राज कौन बन गया है अगला कोशन है किस राज की केबिनिट ने हाली में राज शिक्षा नहीं थी 2018 के अंतिम मौसादे को मंजूरिती है तो एंसर है मेधाले देखिए इस नीती में फोकल पॉइंट के रूप में शिक्षारती है और इसमें दृष्टी समगर लक्ष प्रारंभिक बाच्पन की देखभाल शिक्षा प्रात्मिक मादमिक उच्च मादमिक और शिक्षक शिक् महत्सब होते हैं वो बहुत इंप्रोटेंट होते हैं एक्जाम के निजरिये से क्योंकि वो आते ही हैं एक्जामस में अभी देखिए ग्रूप डी एक्जामस में बहुत सारे महत्सबों के बारे में पूछा गया है तो यह नरोपा महत्सब है वो लद्दाक में आयूत होता है और तिबती केलेंडर के हर 12 विए साल में यह टितेवाहर मना जाता है अब हाली में मनाय गया है इस महत सोब को हिमालय के कुंब selective तर भर भी जाना जाता है पांच दिनों का होता है यह नरुपा टितेवार और इस दौरान इस बार यानि ये 22 सितंबर को तसरिंग लडोल को हिमालय हीरो पुर्षकार से समनित किया गया क्यों? क्योंकि उन्होंने 2005 में माउंट एवरिष्ट पर चढ़ाई की थी और वो लद्दाख की पहली ऐसी लड़की थी तो 22 सितंबर को नरोपा महोटसप के दोरान एक और एक काम हुआ है जो आपको ध्यान में रखने की जुरूरत है कि वहाँ के समापन को चिन्हीतर करने के लिए वहाँ पर परमप्रगत लद्दाखी शाकी पोशाक में 299 महिलाओं ने गिनेज वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ एक डांस किया निर्त किया और इस नित्द को सबसे बड़ा लद्दाखी निर्त के रूप में गोशित किया गया है अगला कोशन है विश्व एंटी डंपिंग एजनसी ने हाली में किस देश की एंटी डोपिंग एजनसी से अपना प्रतिबंद हठा लिया है तो इसका एंसर होगा रूस यह जो एजनसी है यानि विश्व एंटी डोपिंग एजनसी इसको वाड़ा भी बोलते है और यह चेक करती है कि खिलारियों ने प्रतिबंदित दवाओं का सेवन तो नहीं किया है ड्रक्स तो नहीं लिया है डोपिंग तो नहीं किया और यह जो विश्व एंटी डोपिंग एजनसी है वाड़ा उसका मुख्याल है कैनेड़ा के मौटरियाल शहर में ठीक है अगला कोशन है चीन पकिस्तान आर्थिक कोरिडोर यानी CPEP से जुडने वाला तीसरा देश कौन बन गया है तो एंसर है साओधी अरब और साओधी अरब की राजधानी है रियाद देखिए जो CPEP है उसका भारत फिरोध कर रहा है क्योंकि जो पाकिस्तान occupied कश्मीर है उस इलाके से ये चीन का कोरिडोर जा रहा है तो अब तीसरा देश भी जूड़ गया है इस से प्रोजेक्ट से साओधी अरब तो उसकी वीज़ से इंडिया के लिए थोड़ी चिंता की बात तो है ही क्योंकि इंडिया लगातार इस प्रोजेक्ट का विरोध कर रहा है और एक बड़ा देश जो उसके साथ शामिल हो गया अगला कोशन है इसरो ने गगन यान मिशन के लिए किस जगा पर तीसरे लॉंच पैट की अस्थापना की है तीसका एंसर होगा श्री हरी कोटा ठीक है देखें 21 सितंबर को यहनी हाली में बारती अंतरिक्ष अनुस्वादान संगटन यहनी इसरो ने गगन यान मानो अंतरिक्ष कारिकरम शुरू करने के लिए श्री हरी कोटा अंधरपरदिश में यह तीसरा लॉंच पैड अस्थापित करने का काम शुरू कर दिया है अब जल्दी हो जाएगा अस्थापित और आप तो जानते हैं कि गगन यान मिशन के तहट 2022 तक हमारे जो अंतरिक्ष यात्ती हैं भारतिये उनको भेजने का प्लान है इसरो के द्वारा अगला कोशन है रेप के बढ़ते मामलों को देखते हुए किस देश ने वयस सामगरी वाले वेबसाइट यानि एडल्ट वेबसाइट को प्रतिबंदित किया है टेंसर होगा नेपाल और वहां की केंदरी सरकार ने ये सोचा कि शायद एडल्ट वेबसाइट की वेज़ से ये सब हो रहा है तो उन्होंने प्रतिबंदित कर दिया है एडल्ट वेबसाइट को अगला कोशन है उलम्पिक पदक विजेता सुशील कुमार और योगेश्वर दत को कोचिंग देने वाले कोच का हली में निधन हो गया है तो उनका नाम बता है इंपोर्टेंट कोशन हो जाता है एंसर है येश्वीर सिंग उन्हें द्रोनाचार समान भी मिल चुका है इनको जो शिश्य थे सुशील और इगेश्वर ये दोनों पालवान है और हडियानाके है अगला कोशन है ओडिसा ललित कला अकादमी का अध्यक्ष किसे नुक्त किया गया है तो इसका इंसर होगा सुदर्शन पतनायक इनको सब जानते हैं आप भी जानते ही होंगे वो मिर्दा कलाकार है मतलब मिट्टी और रेट से आकरिती बनाते हैं और दुनिया भार में परसिद हैं जो भी important occasion होता है उस पर उनका एक आकरिती रेट से बना हुआ ये मिट्टी से बना हुआ हमें निउस परपर में देखने को मिलता है अगला कोशन है अगला कोशन है केंट सरकार के दवाव में और सुप्रीम कोट की आदेश के बाद किस मैसेंजिंग सर्विस कमपनी ने भारत के लिए शिकायत निवारन अधिकारी की निउक्त की है इसका एंसर होगा वाट्सेप वाट्सेप ने इस पर अपने गलोबल कस्टमर ओपरेशन की वरिष्ट निदेशक कोमल लाहरी को निउक्त की है अगला कोशन है विश्व राइनो दिवस कब मना जाता है तो इसका एंसर होगा 22 सितमबर देखें इंडिया में आसम का ये राज की पशू भी है राइनो को करते हैं हम लोग गेंडा ठीके एक सिंग वाला गेंडा यहां होता है राइनो होता है और आसम ने भी इसी दिन को राइनो के रूपे मनाने का फैसरा लिया है अगला कोशन है केंसरकार छेतरिये ग्रामिन बैंक को यानि RRB की एकिकरन की प्रक्रिया शुरू करने जा रही है तो RRB की मौजूदा संक्या 56 से घटा कर कितना करने की तयारी है तो इसका अंसर होगा 36 देखिए एक तयारी हो रही है कि तो छेतरिये ग्रामिन बैंक को का जो गठन हुआ था वो RRB अधिनियम 1976 के तहत हुआ था यह भी आपको याद रखना है इसके गठन के पीछे मकसद यह था कि छोटे किसानों, क्रिशी श्रमी को और ग्रामिन छेतरों में काम करने वाले कारीग्रों को कर्ज और दूसरी सुवधायों उप्रब्ध हो यहां एक और इंपोर्टन बात है कि सरकार ने इसी महीने यानि सितंबर में बैंक और बडुदा, विजया बैंक और देना बैंक के विले की प्रक्रिया शुरू किये जो अगले कुछ महीने में पूरी हो जाएगी अगला कोशन है किस राज में हाली में वहां की महीला को खतरनाक जीका वायरस के सक्रमन का पहला मामला सामने आया है ते एंसर होगा राइस्थान तकि मेरे इस कोशन का मतलब यह नहीं कि भारत में पहला मामला है पतर कि उस राज में पहला मामला है तो है राइस्थान और ये पुने की लेबरोटरी में जो कव्मेंट की लेबरोटरी है वहां जाच में महीला को जीका वायरस की पुष्टी हुए और यहां बता दूँ कि भारत में जीका वायरस का पहला मामला मई 2017 में गुजरात में सामने आया था तो ये भी आपको ध्यान रखना है तो अब करेंटरफर्स का अगला वीडियो कल मौनिंग को आएगा अपने दोस्तों को ये करेंटरफर्स जरूँ शेयर करें वाटसेप पर फेस्बुक पर और इसका डिटेल नोटस और पीडियेफ आप वीडियो के डिस्किप्टिन से डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद